हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं राजकुमारी, मेरे राज टेरेस गार्डन में आपका स्वागत है। और आज का ये वीडियो है दोस्तों। तो दोस्तों, मैंने इस प्रकार से ये मिट्टी रख ली है। पचास परसेंट दोस्तों मिट्टी है, तीस परसेंट मैंने गाय की गोबर का दो साल पुराना खाद लिया है, डिकम्पोज हुआ। और ये जो मेरे किचन वेस्ट से जो जो खाद बनाई जाती है, इसे इसे काला सोना भी बोला जाता है। तो दोस्तों ये लिए तो इसका एक दूसरा तरीका का जो मेज़रमेंट है वो मैं आपको इस तरीके से बताती हूँ कि जैसे मेरे को इस कैरेट में के हिसाब से मैंने ये मिट्टी बनाने जा रही हूँ। तो एक तगारी मैंने मिट्टी ली है और आधी तगारी मैंने इसमें एक कंपोज लिया है। तो मतलब इसका मतलब यह है कि पचास परसेंट मैंने मिट्टी ली है, तीस परसेंट मैंने गाय के गोबर की सड़ी हुई खाद जो दो साल पुरानी है ये ली है और बीस परसेंट मैंने ये किचन वेस्ट से जो खाद बनाई जाती है और इस ये ली है। और दोस्तों ये किचन वेस्ट से जो खाद होती है ये बहुत अच्छी खाद होती है। तो दोस्तों पचास परसेंट मैंने मिट्टी ली है, तीस परसेंट मैंने गाय की गोबर का सड़ा हुआ खाद लिया है और बीस परसेंट मैंने ये किचन वेस्ट लिया है। और गोबर खाद और इसकी अगर आपके पास किचन वेस्ट नहीं है तो दोस्तों आप बर्मी कंपोज भी ले सकते हो, क्योंकि बर्मी कंपोज भी गोबर की खाद से ही बनी होती है। और तीसरे नंबर पर मैं दोस्तों इसमें डाल रही हूँ ये सरसों की खली। दोस्तों सरसों की खली डालने के से मिट्टी के अंदर किसी किसी प्रकार का फंगस नहीं लगता और ये मिट्टी में को उपजाऊ बनाता है। और दोस्तों चौथे नंबर पर मैं इसमें हल्दी मिला रही हूँ दोस्तों। हल्दी इसके एक कैरेट के हिसाब से, ये grow bag के हिसाब से पंद्रह बाई पंद्रह के हिसाब से भी मान लीजिए आपके उसके लिए बना रहे हैं अपन। तो दोस्तों इसमें कम से कम पचास परसेंट ये हल्दी ले लिए मैंने और और सौ ग्राम या डेढ़ सौ ग्राम इसमें ये नीम की खली और मिला दी है। तो दोस्तों ये सारी चीज़ों को मैं इस मिट्टी के अंदर मिला रही हूँ।
और दोस्तों, सब्जी हो या फूल के पौधे हो, सबसे मेन चीज़ होती है दोस्तों मिट्टी। अगर मिट्टी सही से अच्छी बन जाएगी तो अपनी पौधे की ग्रोथ बहुत अच्छे तरीके से होएगी और सब्जियाँ भी अच्छी तरह से आएगी। और दोस्तों, इसमें जो सारा ही जो सामान मैंने इसमें डाला है, जैसे नीम की खली है, हल्दी है तो ये क्या है दोस्तों, ऑर्गेनिक चीज़ें हैं। इनसे मिट्टी उपजाऊ भी रहती है और फ्रूटिंग भी अच्छे से आती है। और जो दोस्तों ये जो मिट्टी एक बार इस तरह से बनाई जाती है तो इसमें क्या भरपूर मात्रा में अपन ने खाद, मिट्टी और सरसों की खल। और दोस्तों अगर आपके पास में सरसों की खल हो तो वो भी आप इसमें उसको भी ले सकते हैं। तो दोस्तों इसको इस तरह से मिक्स कर लिया है मैंने। तो दोस्तों मिट्टी को और खाद को इस प्रकार मिलाना है, एक भी इसमें कंकर नहीं होना चाहिए और मिट्टी भी बिल्कुल बारीक होनी चाहिए। और दोस्तों कोई इसमें किसी तरह के कंकर पत्थर भी नहीं होने चाहिए। और अच्छे से इसको मिक्स कर लिए दोस्तों। और सबसे मेन चीज़ दोस्तों मिट्टी को मिक्स करना, इस तरह से इसको मिक्स कर लेना है। और मिक्स करने के बाद में दोस्तों तो दोस्तों मैं आपको एक बार भी इसका दूसरी बार आपको मेजरमेंट बता देती हूँ। पचास परसेंट मिट्टी लेनी है और तीस परसेंट गाय के गोबर की खाद लेनी है और बीस परसेंट किचन बेड्स से बनी हुई जो मैं घर में बनाती हूँ वो ऑर्गेनिक एक तरह से काला सोना खाद है, वो इस प्रकार मैंने मिट्टी मिलाकर तैयार कर ली है दोस्तों। और इस तरीके की मिट्टी सब्जियों के लिए बहुत अच्छी होती है दोस्ती दोस्तों। और तो दोस्तों सब्जियाँ क्या हैवी फ्रूटिंग वाली वेजिटेबल के लिए ये इस तरह की मिट्टी बहुत आवश्यक है, क्योंकि सब्जियाँ फल फूल वाली होती है तो इनको खाद की बहुत महत्वपूर्ण ज़रूरत होती है। तो दोस्तों इस प्रकार की ये मिट्टी बनाई जाती है, ये ऐसी मिट्टी बनाई जाती है। और दोस्तों इसको, इसका जो भरने का तरीका है वो भी मैं आपको इस कैरेट में बताऊंगी कि मिट्टी को भरने का सही तरीका क्या है। तो दोस्तों मिट्टी को सही तरीके से कैसे भरा जाए, तो सबसे पहले तो दोस्तों सब्जियों के लिए गमले का साइज़ पंद्रह इंच से या बारह इंच से कम नहीं होना चाहिए, या बारह पंद्रह इंच से बड़ा ही होना चाहिए। और सबसे पहले दोस्तों जब भी आप गमला या कोई भी प्रकार के grow bag लो या इस प्रकार की कैरेट लो तो इनके अंदर दोस्तों छेद होना नीचे ज़रूरी होता है, ज़रूरी होना चाहिए। क्योंकि नीचे छेद होने से जो पानी है ना इकट्ठा नहीं होता और उससे क्या है कि मिट्टी से पानी नीचे आराम से निकल जाता है। इससे जड़ों को भी, जो जड़ों में पानी रुकता नहीं है और पौधे की ग्रोथ भी अच्छे से चलती रहती है। दोस्तों इस प्रकार की जो एक ये कटिंग ये कटिंग निकलती है पत्तों की तो सबसे पहले दोस्तों मैं इस प्रकार ये पत्ती वगैरह है और इस प्रकार के जो ये पत्ती है और ये आम के छिलके हैं दोस्तों। ये ये इनसे मैं इसको भर रही हूँ दोस्तों और ये थोड़े से हरे पत्ते भी डाल सकते हैं दोस्तों। इनसे क्या है कि इस प्रकार जो मिट्टी बनाई जाती है दोस्तों तो इससे क्या है जब ये धीरे धीरे कंपोस्ट बन बन जाएगी। दोस्तों, इस तरह से कैरेट में अगर पत्तियाँ, सूखी पत्तियाँ, अगर गीली पत्तियाँ रख देते हैं तो इनको तीन इंच या चार इंच तक इस, इन पत्तियों को ऐसे रख देना चाहिए। इससे क्या है दोस्तों, ये धीरे धीरे से बाद में ये कंपोज बन जाएगी। तो इस तरीके से ये जमा कर जो अपने गार्डन से निकलती है पत्तियाँ, उनको मैं फेंकती नहीं हूँ दोस्तों। इनको इकट्ठा कर कर इस तरीके से मैं इस, जब मैं grow bag ये तैयार करती हूँ तो मैं इसमें इस तरीके से र, तो दोस्तों इस प्रकार मैंने क्या किया है कि चार इंच तक ये मैंने हरी पत्तियाँ और जो किचन ये गार्डन से जो निकलता है ना, ये टहनी वगैरह, लकड़ियाँ वगैरह, ये पत्तियाँ, सूखी पत्तियाँ, इस प्रकार से मैंने ये डाल दी है। और इसके ऊपर दोस्तों मैं ये एक थोड़ा सा मैं इसके ऊपर ये खाद भुरका रही हूँ गाय का। दोस्तों इस प्रकार से ये खाद इसलिए डाल रही हूँ दोस्तों कि जो अपन ने ये जो सूखी पत्तियाँ और ये जो थोड़ी गीली पत्तियाँ डाली है ना तो इससे क्या है कि धीरे धीरे से ये खाद में तब्दील हो जाएगी। और इस इस प्रकार से ये ग्रो ये grow bag में या कैरेट में अपन ये मिट्टी भर रहे हैं तो इससे ये फ़ायदा है कि दोस्तों धीरे धीरे मिट्टी को पोषण, अच्छी पोषण युक्त मिट्टी बन जाएगी। और फिर इसके ऊपर से दोस्तों फिर मिट्टी दोस्तों ये मिट्टी इस प्रकार से इसमें धीरे धीरे से डालनी है।
दोस्तों इस इस प्रकार से जो मिट्टी भरते हैं ना तो इससे क्या है कि जो नीचे पत्तियाँ और जो सूखी पत्तियाँ हैं और हरी पत्तियाँ हैं जो डाली है, वो धीरे धीरे से क्या है दोस्तों, खाद का रूप ले लेगी। तो वो बाद में पौधे को अच्छे से न्यूट्रिएंट्स मिलते जाएँगे। और सब्ज़ी के लिए दोस्तों इस प्रकार की मिट्टी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सब्ज़ियाँ हैवी फ़िल्टर सब्ज़ियाँ होती हैं दोस्तों, इनको बहुत प्रोटीन युक्त मिट्टी चाहिए। फिर दोस्तों ये मिट्टी भरने के बाद में इसमें हल्का हल्का सा छिड़काव करके और पाँच छः दिन के लिए दोस्तों इसको ऐसे छोड़ना है। और मिट्टी को पूरा कभी नहीं भरना चाहिए, कम से कम इतना खाली रहना चाहिए, तीन चार इंच खाली रहना चाहिए। और इसको तैयार होने के लिए दोस्तों मिट्टी में अच्छी तरह से जो ये जो नीम खली, हल्दी वगैरह ये जो डाली है ना, ये अच्छी तरह से इसके अंदर जीवाणु पैदा हो जाएँगे और मिट्टी सब्ज़ी के लिए तैयार हो जाएगी। और ये ही मिट्टी दोस्तों आप फूल के और फल के पौधों में भी इस तरह की मिट्टी ही बनाई जाती है, वो भी आप गमलों में डाल सकते हो। तो दोस्तों मैं अपने गार्डन में इस प्रकार की ही मिट्टी बनाती हूँ। तो देखो किस किस तरह से मेरे मिट्टी के अंदर देखो भिंडियाँ आ रही है, गुच्छे में भिंडी आ रही है। देखो दोस्तों इस प्रकार की मिट्टी बनाने से दोस्तों क्या है कि फ्रूटिंग बहुत अच्छे से होती है। देखो ये बैंगन आ रहा है और देखो तो दोस्तों मिट्टी अच्छी होती है तो देखो इस प्रकार की फ्रूटिंग होती है। देखो मेरा बैंगन आ रहा है और दोस्तों देखो ये मोगरा भी कितने अच्छे से कि, कितने अच्छे से फूल दे रहा है देखो दोस्तों। और ये देखो इतनी फ्लावरिंग दे रहा है कि भरी गर्मी में भी देखो गुड़हल के फूल भी कितने सुंदर आ रहे हैं दोस्तों। और ये देखो बेल देखो दोस्तों मेरी लौकी की गिलकी की बेल कितनी अच्छे से ग्रो हो रही है। बिल्कुल इस प्रकार की जो खाद बनाई जाती है दोस्तों तो इससे क्या है कि पौधों की ग्रोथ अच्छी रहती है। और सबसे मेन चीज़ दोस्तों यही है कि मिट्टी अगर अच्छी होएगी तो अपनी वेजिटेबल में किसी प्रकार का रोग भी नहीं लगेगा। दोस्तों अगर आज का मेरा ये वीडियो आपको पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को दबा देना, जिससे मेरा आगे का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा।